हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। IBPS PO का नोटिफिकेशन आ चुका है, IBPS PO स्पेशलिस्ट वाला भी नोटिफिकेशन आ चुका है। आज हम बात करेंगे IBPS PO के नोटिफिकेशन में। बहुत ही कम समय में कट टू कट 10 से 15 मिनट में आपको पूरा ये नोटिफिकेशन मैं समझा दूंगा, क्या चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट हैं, किन चीज़ों का ध्यान रखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नोटिफिकेशन को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको अगर डेट्स की बात करी जाए तो 1 अगस्त से इसके जो रजिस्ट्रेशन है शुरू है और 21 अगस्त तक होने वाले हैं। फीस पेमेंट की डेट भी सेम ही है। और अगर हम बात करें प्रीलिम्स एग्ज़ाम की तो ये अक्टूबर 2024 में शेड्यूल्ड है, अभी तक एग्जैक्ट डेट के बारे में नहीं है। और अगर हम यहाँ पे बात करें रिजल्ट की तो वो भी अक्टूबर मतलब 10 से 15 दिन में आ ही जाता है, अक्टूबर नवंबर में आ जाएगा। फिर अगर हम मेंस एग्जाम की बात करें तो वो नवंबर में होने वाला है और मेंस का रिजल्ट दिसंबर जनवरी में आ जाएगा। फिर आपका इंटरव्यू जनवरी फरवरी में शेड्यूल्ड होगा और अप्रैल में 2025 तक आपको प्रोविजनल अलॉटमेंट मिल जाएगी। तो ये है पूरा इसका शेड्यूल। तो आप अगर आप देखेंगे 1 अगस्त से लेकर के तो आपके पास 2 महीने से ज़्यादा का समय होने वाला है कि आप अगर अभी तक भी सीरियस नहीं हैं तो थोड़ा अपनी प्रैक्टिस को बढ़ा लीजिए। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे कि अगर इसमें देखेंगे आपको पूरा चार्ट मिल जाता है कि क्या-क्या चीज़ें हैं, पार्टिसिपेटिंग बैंक्स कौन-कौन से हैं और इस बार तो वैकेंसीज़ भी अच्छी हैं और वो कितनी हैं और कितनी हो सकती हैं उसकी चर्चा करेंगे हम। अगर हम पार्टिसिपेटिंग बैंक्स की बात करें तो इसमें टोटल 11 बैंक्स हैं जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और फिर अगर हम आते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे तो पहली एलिजिबिलिटी तो नेशनलिटी और सिटीजनशिप को लेकर के है, तो आ, आप में से ज़्यादातर बच्चे सिटीजन ऑफ इंडिया हैं तो आपको इसमें टेंशन लेने की बात नहीं। बाकी अगर आप नेपाल, भूटान या फिर तिब्बतन रिफ्यूजी हैं तो वो भी आप यहाँ पे भर सकते हैं फॉर्म। फिर नेक्स्ट जो क्राइटेरिया है वो आता है एज का। इसी में बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। देखिए एज का जो कैलकुलेशन है इस बार 1 अगस्त 2024 से हो रहा है, मतलब 1 अगस्त 2024 तक आपकी एज मिनिमम 20 साल और मैक्सिमम 30 साल होनी चाहिए। मतलब इस दिन तक अगर आपकी एज 30 साल से एक भी दिन ज़्यादा है तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, या फिर 20 साल से एक भी दिन कम है तो एलिजिबल नहीं होंगे। और रेफरेंस के लिए ऐसा समझिए कि अगर आपका जन्मदिन 2/8/1994 से लेकर के 1/8/2004 के बीच में है और दोनों डेट को साथ में लेकर के कि इन डेटों पे या फिर इनके बीच में है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अगर इससे पहले आपका जन्मदिन पड़ता है या फिर इससे बाद पड़ रहा है तो आप ये फॉर्म नहीं भर सकते। बहुत सीधा सा कॉन्सेप्ट है। रिलैक्सेशन की अगर हम बात करें अपर एज की तो वो कैटेगरी वाइज वैसे ही है जैसे हमेशा होती है। नेक्स्ट यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के बारे में बहुत सारे बच्चे बात करते हैं कि इसका क्राइटेरिया क्या है, तो पूरा क्राइटेरिया लिखा हुआ है कि ईडब्ल्यूएस में आप, आप अप्लाई कर सकते हैं अपने सर्टिफिकेट के लिए कि नहीं, उसका क्या, क्या क्राइटेरिया पूरा लिखा हुआ है। अगर आप इसमें आते हैं तो आपको ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवाना होगा, या तो पहले से बनाए तो अच्छी बात है, लेकिन इसको ध्यान से देखिएगा। फिर नेक्स्ट बात करते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो इसकी जो डेट है वो 21 अगस्त 2024 है। मतलब इस डेट तक आपके पास ग्रेजुएशन जो है वो कंप्लीट हो जानी चाहिए, आपके पास रिजल्ट आ जाना चाहिए। इसमें जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होती है डिग्री की वो है ग्रेजुएशन की। और कोई भी डिसिप्लिन हो, मतलब बहुत सारे बच्चे समझते हैं सर हमने तो बीए किया हमारा नहीं होगा क्या, केवल बीटेक वालों का होगा, ऐसा नहीं। कोई भी डिसिप्लिन हो, बस वो जो आपने कोर्स कर रखा है, ग्रेजुएशन कर रखा है, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, या फिर कोई इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन हो जो कि रिकॉग्नाइज हो सेंट्रल गवर्नमेंट से, तो भी वो मान्य होता है। तो उससे आपको बस ग्रेजुएशन की डिग्री चाहिए। और यहाँ पर जो डिग्री की बात हो रही है या फिर ग्रेजुएशन कंप्लीट होने की बात हो रही है, लिखा है कि all the education qualification mentioned should be from university institution recognise by government of India. ये, ये और ये बताया जा रहा है कि जो फाइनल रिजल्ट है should have been declare on और बिफोर 28 2024, कि जो फाइनल रिजल्ट है आपका ग्रेजुएशन का वो 21/8/2024 से पहले या तो इस दिन तक आ जाना चाहिए। अगर आपका जो फाइनल रिजल्ट, मान लीजिए आप किसी लास्ट सेमेस्टर में कोई कोर्स कर रहे हैं और उसका जो रिजल्ट है वो 27 अगस्त को आता है, तो आप ये नहीं कहेंगे कि हम भी तो फॉर्म भर सकते, नहीं हो सकता। लेकिन अगर आपका रिजल्ट जुलाई में ही आ गया है या फिर आपका रिजल्ट अगस्त में आ जाता है, 10 अगस्त को आ जाता है, तब आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फिर उससे पहले आ गया है पिछले साल तो अच्छी बात है। यहाँ पे लिखा है कि प्रॉपर डॉक्यूमेंट जो होना चाहिए बोर्ड यूनिवर्सिटी का of having declared the result on और before 21/8/2025 to be submitted at the time of interview. अभी आप ये सोचें कि मान उनको पता कैसे चलेगा, हम कह देंगे हमारा रिजल्ट 21/8/2024 को आया था, तो जो भी रिजल्ट आता है ऑनलाइन ऑफलाइन जो भी होता है रिजल्ट, तो उसके नीचे डेट जरूर लिखी होती है, डेट की रिजल्ट पब्लिश होने की, तो उससे चेक किया जाता है। और वो कब चेक होगा, at the time of interview. और अगर ऐसा पाया जाता है कि आपका जो रिजल्ट है वो जो डिक्लेयर डेट है उसके बाद आया है, तब फिर आपकी जो एलिजिबिलिटी होती है या कैंडिडेचर होता है आगे कंसीडर नहीं किया जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि लिखा है date of passing eligibility examination will be date of appearing on the marksheet of provisional, जो मैंने आपको बताया। लिखा है कि in case of the result particular is posted on the website of university, web based certificate is issued, proper document certificate in original issued by signed by the appropriate authority university indicating the date of passing properly mentioned thereon will be reckoned for verification for further process। मतलब मान लीजिए कि डेट वगैरह मान लीजिए नहीं लिखी जाती है, आपके ऑनलाइन जो रिजल्ट आ रहा है डेट वगैरह उसमें लिखी नहीं कब है, तो उसको आपको पहले अगर आ गया है तो अपनी यूनिवर्सिटी से जा कर के उसको अटेस्ट वगैरह कराना होगा, जिसमें लिख के जो यूनिवर्सिटी के हेड होंगे वो आपको देंगे कि रिजल्ट इस दिन को आ गया, उनकी प्रॉपर सील स्टैम्प और साइन लगेगा। फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो कैंडिडेट का जो परसेंटेज है ग्रेजुएशन का वो नियरेस्ट टू डेसिमल तक जो है आपको एक्यूरेट लिखना होगा। और जहाँ पर सीजीपीए अवार्ड किया गया है तो सीजीपीए जब भी अवार्ड किया जाता है तो आपके जो सर्टिफिकेट होता है उसके पीछे लिखा रहता है कि उसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करें, तो उस मेथड से कन्वर्ट करके आपको परसेंटेज में दिखाना होगा। और लिखा है कि if card for the interview candidate will have to produce certificate issued by the appropriate authority inter alia stating the norms और वो सारी चीज़ें कि क्या नॉर्म्स हैं, परसेंटेज कैलकुलेट करेंगे, वो सब दिखाना पड़ेगा। फिर कैलकुलेशन ऑफ परसेंटेज की यहाँ बात करें, जिसमें बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि इसमें जो परसेंटेज का कैलकुलेशन है, हर एक जगह परसेंटेज अलग-अलग कैलकुलेट होता है। कई जगह पे ऐसा होता है कि फर्स्ट ईयर में केवल 50% नंबर या 25% नंबर, सेकंड ईयर में 50% नंबर, ऐसे करके जो फाइनल आता है रिजल्ट उसमें अलग परसेंटेज होता है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो परसेंटेज होगा वो ये ऐसे होगा कि आपने 2-3 साल या 4 साल का जितने का कोर्स किया है ग्रेजुएशन का, उसको पूरा कैलकुलेट कर लीजिए, उसमें कितने टोटल आपके नंबर आए हैं, मतलब कितने नंबर आपने प्राप्त किए हैं, और उसको डिवाइड कर देना है किससे, उत-, जितने आपने एग्जाम दिए हैं उसका जो मैक्सिमम मार्क्स था उसको टोटल करके डिवाइड कर दीजिए। लेट से आपने 4 साल का कोई कोर्स किया है और उसके जो टोटल मार्क्स हैं, मतलब मैक्सिमम मार्क्स हैं वो 4000 हैं, तो अगर आपको ऐड करना है 4 साल में आपने टोटल कितने नंबर पाए हैं, लेट से आपने पाए हैं 2800 नंबर ऐसे करके, तो इसको डिवाइड करके 100 ऐसे करेंगे तो आपको क्या मिलेगी परसेंटेज अपनी कितनी, 70%। तो वो आपको इंडिकेट करना है। यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर यहाँ 59.99% लिखा हुआ है क्या, नहीं, ये बस बताया जा रहा है कि अगर आपका रिजल्ट आ रहा है 70.59% लेट से, तो आपको यही लिखना है, इसको 71 नहीं कर देना है, राउंड ऑफ नहीं कर देना है, या फिर अगर जैसे यहाँ पे लिखा है 59.99% तो इसको यही लिखना है, इसको 60% नहीं लिखना है, तो वो बस बताया जा रहा है। बाकी सी जी पी ए वाला तो मैंने आपको बता ही दिया। फिर अगर हम बात करें क्रेडिट हिस्ट्री की, मतलब ये है कि अगर आपने कहीं से लोन वगैरह लिया है तो आपने उस लोन को चुका दिया हो, पूरा फुल पेड ऑफ वो लोन हो, क्योंकि अगर नहीं होगा तो फिर आपकी क्रेडिट हिस्ट्री ख़राब हो जाएगी, फिर आपका जो कैंडिडेचर होगा वो खतरे में पड़ जाएगा। मतलब बैंक में ही जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आपने बैंक को चूना लगा रखा है, ऐसी वाली बात होगी। तो इस वजह से क्रेडिट हिस्ट्री आपकी सही होनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि आपने रिसेंटली ही लोन पे किया होता है लेकिन वो सिविल स्कोर में रिफ्लेक्ट नहीं कर रहा होता है, तो आपको अपना जो लेंडर होगा, मतलब जिससे आपने लोन लिया है, उससे एक एनओसी लेकर के आना होगा, तो भी कंसीडर हो जाएगा। अब यहाँ पे बच्चे समझते हैं कि हम क्या लोन लेंगे। लोन बहुत तरह से आजकल चल रहे हैं, बहुत सारे लोग जो अमेजॉन फ्लिपकार्ट पे डेबिट कार्ड पे लोन ले लेते हैं या फिर ईएमआई पे जो चीज़ें ले लेते हैं उसे लोन की तरह कंसीडर नहीं करते, वो सारी चीज़ें आपके सिबिल में रिफ्लेक्ट होती हैं। तो इस बात का ध्यान रखें, आपका सिबिल स्कोर अच्छा हो, क्योंकि अगर ऐसा होता है, लिखा है कि note candidate with no bank account shall not be required to produce CIBIL status, CIBIL score requirement is not a pre condition to apply. मतलब ये बताया जा रहा है कई बार ऐसा भी हो सकता है कि या तो आपका बैंक अकाउंट ही ना हो तो आपका कोई सिविल स्टेटस नहीं होगा, या तो आपने कभी लोन लिया ही नहीं होगा तो भी सिविल स्टेटस होगा। तो अगर नहीं होगा तो ऐसा नहीं कि आपको ज़बरदस्ती लोन लेकर के सिविल स्टेटस बनाना ही है। फिर हम बात करें एप्लीकेशन फ़ीस की, तो वन सेवेंटी फाइव रुपीज़ है inclusive of G S T, S C, S T, P W B D के लिए, और आठ सौ पचास रुपये है बाकी सभी के लिए। स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें एग्जामिनेशन का, तो जैसे पिछले साल का था वैसा ही है। प्रीलिम्स जो होगा ऑब्जेक्टिव होगा, English language quantitative aptitude reasoning होगा, तीस पैंतीस पैंतीस नंबर, तीस पैंतीस पैंतीस नंबर के, सौ क्वेश्चन सौ नंबर के, और यहाँ पे मीडियम आपको दिख रहा है। और यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग है, सेक्शनल टाइमिंग तो इस बार आरआरबी में भी है, तो इसमें तो हमेशा रहती है। टोटल साठ मिनट का पेपर होने वाला है।
ध्यान देने वाली बात यहाँ पे ये है कि यहाँ पे सेक्शनल जो कट ऑफ होगा वो भी आता है कि आपको हर एक सेक्शन में क्वालिफाई करना पड़ेगा और उसके बाद ओवरऑल कट ऑफ निकलेगा, कैटेगरी वाइज जो है उसको क्लियर करना पड़ेगा, तभी आप मेंस के लिए शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। मतलब ऐसा है कि आपने ओवरऑल कट ऑफ पार कर लिया लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज में फेल हो गए, जो मिनिमम कट ऑफ मान लीजिए नौ नंबर का रखा गया, आपके साथ ही नंबर आया, तब आप कंसिडर नहीं किए जाएंगे। आपको हर एक सेक्शन में भी पास होना है और ओवरऑल जो कट ऑफ निकाला जाए कैटेगरी वाइज IBPS की तरफ से उसमें तो होना ही होना है। फिर अगर हम मेंस की बात करें तो इसमें भी कोई ऐसा बदलाव नहीं है। Reasoning, computer aptitude, general economy, banking awareness, English language, data analysis है, इंटरप्रिटेशन है। और फिर पांचवा जो इसमें आता है वो आपका रिटन टेस्ट होता है इंग्लिश लैंग्वेज का, जिसमें लेटर राइटिंग और एसे होता है। पैंतालीस क्वेश्चन रहेंगे रीजनिंग कंप्यूटर में, चालीस बैंकिंग अवेयरनेस या जीएस में, और पैंतीस क्वेश्चन रहेंगे थर्टी फाइव इंग्लिश में और थर्टी फाइव ही रहेंगे डीआई में। फिर नंबर की बात करें तो इसके पैंतालीस क्वेश्चन साठ नंबर के होंगे, चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के, पैंतीस क्वेश्चन चालीस नंबर के, पैंतीस क्वेश्चन साठ नंबर के आपके आते हैं डीआई के। तो टोटल एक सौ पचपन क्वेश्चन होंगे और दो सौ नंबर का टोटल ये टेस्ट होने वाला है। और इसमें भी आपकी अलग अलग सेक्शनल टाइमिंग है एज इट इज जैसे पहले थी। इंग्लिश लैंग्वेज की बात करें तो इसमें दो क्वेश्चंस होने वाले हैं, एक लेटर राइटिंग का होगा और एक एसे का होगा। चॉइस मिलती है वहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा और 25 मार्क्स का ये टोटल होने वाला है, जिसके लिए आपको आधे घंटे का समय दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा कि जैसे ही आपका ऑब्जेक्टिव ये खत्म होता है वैसे ही तुरंत जो है आपका ये जो डिस्क्रिप्टिव पेपर है ये स्टार्ट हो जाता है। टाइम ऐसा नहीं दिया जाता कि आधे घंटे का ब्रेक दे दिया या अगले दिन होगा, ऐसा नहीं होता है। और ये आपको कीबोर्ड पे टाइप करके जो है कंप्यूटर पे ही लिखना होता है। और इसीलिए जैसे आजकल हमारी आदत होती है मोबाइल या इंटरनेट कहीं भी हम टाइप करते हैं तो उसमें जो स्पेलिंग करेक्शन है वो ऑटोमेटिक होता है, तो हमको पता भी नहीं है आजकल स्पेलिंग बहुत गलतियाँ होती हैं। इसमें ऐसा कुछ लाल नीला नहीं दिखाई देगा, जो भी आप स्पेलिंग लिखेंगे वो वैसे ही कंसीडर होंगी। और स्पेलिंग का ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ग्रामर तो ठीक है चल जाएगी, स्पेलिंग अगर गलत हो गई तो उसे समझने वाला भी कोई नहीं है। क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लिखा है डिस्क्रिप्टिव पेपर जो होगा इंग्लिश लैंग्वेज का वो may be evaluated by an automated scoring mechanism for identifying features related to writing proficiency. मतलब इसे जो है ऑटोमेटेड स्कोरिंग मैकेनिज्म से चेक किया जाएगा, जैसे पिछली बार की बात है कि एआई वगैरह की हेल्प से चेक किया जाएगा, ऐसा आया था, वैसा ही कुछ समझिए। लिखा है this scoring mechanism is duly validated evaluates proficiency of test takers in writing in English language in an objective manner as mechanism does not have any built in biases for evaluating responses. कि इसमें कोई बायस नहीं इन्वॉल्व होगा, मशीन से चेक किया जाएगा तो। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि स्पेलिंग करेक्शन आपको बहुत ध्यान रखना होगा, और क्योंकि मशीन से अगर चेक होगा तो अगर कोई नॉर्मल पर्सन भी चेक करेगा तो स्पेलिंग को समझ सकता है कि क्या लिखा गया है, उसमें ये दिक्कत होगी। और ऐसा नहीं है कि नॉर्मल अगर कोई इंसान चेक कर रहा है तो स्पेलिंग गलत होगी तो नंबर मिल जाते हैं आपको, लेकिन यहाँ पर तो फिर आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा, है ना। तो क्योंकि यहाँ पे मार्जिन ऑफ एरर बिल्कुल भी नहीं होगी अगर मशीन से चेक हो रहा है। फिर अगर हम बात करें नेगेटिव मार्किंग की, क्या पेनल्टीज वगैरह होंगी, तो ऑनलाइन प्रीलिम्स और मेंस दोनों में नेगेटिव मार्किंग है, पहली बात।
नेगेटिव मार्किंग ऑब्जेक्टिव टेस्ट में होने वाली है और हर एक क्वेश्चन के लिए जो कि आप गलत आंसर करेंगे उसका वन फोर्थ या फिर 0.25 नंबर जो है वो आपके नेगेटिव नंबर के तौर पे असाइन होंगे। और लिखा हुआ है कि will be deducted as a penalty to arrive at corrected score. अगर आपने क्वेश्चन को छोड़ दिया है ब्लैंक तो भी आप तब आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा, मतलब ना पॉजिटिव नंबर ना नेगेटिव नंबर, जीरो नंबर मिलेगा और इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। तो ऐसे समझिए कि जो प्रीलिम्स वाले हैं वो सारे एक क्वेश्चन हैं, एक नंबर के हैं, तो उसमें आपको क्या है कि जो नेगेटिव मार्किंग है वो 0.25 की है। लेकिन मेंस में आप देखे होंगे, जैसे हम बात करें रीजनिंग की, तो रीजनिंग के क्वेश्चंस कितने हैं तो वो है 45 और नंबर कितना है 60। तो अगर हम देखें तो 1.33 नंबर का एक क्वेश्चन, तो इसमें 0.25 नहीं होगा, इसमें इसका वन फोर्थ होगा, मतलब इसमें जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो 0.33 नंबर की होने वाली है। तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि आप 0.25 से मत लेके चलिए, वन फोर्थ से समझ के चलिए। फिर बात करें अगर कट ऑफ स्कोर की मेंस एग्जामिनेशन की, तो लिखा गया है कि जितने भी कैंडिडेट्स हैं उनको मिनिमम जो कट ऑफ होगा मेन ऑनलाइन एग्जामिनेशन का वो लाना होगा, हर एक सेक्शन वाइज भी और ओवरऑल भी यहाँ पे लिखा गया है। लिखा गया है also a minimum total score to be considered to shortlisted for interview. Depending upon the number of vacancies available, cut off will be decided and candidates will be shortlisted for interview. जैसे वैकेंसीज होंगी उसके अनुसार कैटेगरी वाइज शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे इंटरव्यू, इंटरव्यू के लिए कैंडिडेट, और वैसे ही कट ऑफ डिसाइड होगा, मतलब पहले से नहीं होगा, बाद में होता है कि बाकी बच्चों के एग्जाम कैसे हुए हैं। फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि prior to and completion of interview process, scores obtained on online main examination will not be shared with the candidate shortlisted for the interview. की ऑनलाइन एग्जामिनेशन मेन का जब रिजल्ट आ जाएगा तो रिजल्ट में आपको नंबर नहीं दिखेंगे, केवल ये पता चलेगा कि आप सेलेक्ट हुए इंटरव्यू के लिए कि नहीं। उसके बाद इंटरव्यू प्रोसेस होने के बाद ये नंबर दिखते हैं। ओके, यहाँ पे एक चीज़ यहाँ पे और भी ध्यान रखनी है कि marks obtained in online main examination only be considered for the shortlisting for interview and also for final merit listing. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे बच्चे जो केवल प्रीलिम्स की तैयारी करते हैं उनके लिए है कि आपके सिलेक्शन में जो नंबर काम आते हैं वो केवल मेन एग्जामिनेशन वाले ही हैं। प्रीलिम्स में आपने टॉप भी किया उसका कोई नंबर नहीं जुड़ता, एक भी नंबर नहीं जुड़ता है, केवल मेंस एग्जामिनेशन और इंटरव्यू के नंबर जुड़ते हैं फाइनल सिलेक्शन के लिए। तो इस बात को बहुत ध्यान रखिएगा। फिर यहाँ पे एक बात और है कि अलग-अलग शिफ्ट में पेपर होता है, तो बताया जा रहा है कि अलग-अलग शिफ्ट में जो पेपर होता है उसको नॉर्मलाइज किया जाता है उसके नंबर को यूजिंग इक्वी परसेंटाइल मेथड को, और अप टू 2 डेसिमल पॉइंट तक लिए जाते हैं कैलकुलेशन के पर्पज से। मतलब आपका स्कोर मान लीजिए आ रहा है 100 में से 60.7523 ऐसे करके, तो केवल 75 तक ही लिया जाएगा। ओके, वो है इंटरव्यू का। इंटरव्यू की अगर बात करें तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि मेन एग्जामिनेशन के स्कोर के आधार पर इंटरव्यू में बच्चे बुलाए जाएंगे, मतलब जो भी पार्टिसिपेटिंग बैंक होंगे उनके द्वारा। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि interview will be conducted at the select centre, जो सेलेक्ट सेंटर होंगे वहीं पे होगा। और कैंडिडेट्स को रिक्वायर्ड होगा कि वो अपना जो, जो डाउनलोड करें अपना इंटरव्यू का कॉल लेटर IBPS की वेबसाइट से। और ये भी ध्यान रखना होगा कि प्लीज़ कि किसी भी तरह की इंटरव्यू के समय में आप कहें कि हम अपनी डेट बदलना चाहते हैं, सेंटर बदलना चाहते हैं, वो सब इंटरटेन नहीं किया जाएगा कि अपनी सुविधा के अनुसार आप अपना इंटरव्यू यहाँ पे देने का प्रयास करें, वो सब नहीं होगा। एक बात और मैं आपको बताता चलूँ कि कैटेगरी चेंज भी ये इन्वॉल्व, मतलब इसका भी कुछ भी इंटरटेन नहीं किया जाता है। अगर मान लीजिए आप ओबीसी कैटेगरी से हैं और आपने जो फॉर्म भरा है जनरल कैटेगरी से भर दिया है, बाद में चल करके आप ये कहें कि कोई हमें जो है जनरल कैटेगरी नहीं, हमारी ओबीसी कैटेगरी, हमारे पास सर्टिफिकेट है, इंटरटेन नहीं होता है, कैटेगरी चेंज नहीं होगी। या फिर अगर आपने ऐसा ए, मतलब वाइस एंड वर्सा वाला केस भी वही हो गया कि आप जनरल कैटेगरी से हैं और आपने किसी और कैटेगरी से फॉर्म भर दिया है इसलिए कि हमारा सिलेक्शन हो जाए, और आखिरी में चल के अगर आप सर्टिफिकेट नहीं दिखा पाए तो वो आपको डिबार कर दिया जाएगा। फिर यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो टोटल मार्क्स हैं इंटरव्यू के वो हंड्रेड होते हैं और इसमें भी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं। ऐसा नहीं कि इंटरव्यू में कुछ भी नहीं देंगे तो काम चलेगा। फोर्टी परसेंट होता है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स, सौ में से चालीस तो आने ही चाहिए। थर्टी फाइव परसेंट होता है S C S T O B C और पी डब्ल्यू बी डी के लिए, बाकी के लिए फोर्टी परसेंट मार्क्स आपको लाने चाहिए। और ज़्यादा लाएंगे तो और अच्छा चांस रहेगा सिलेक्शन का। क्यों? क्योंकि अगर हम वेटेज की बात करें तो ऑनलाइन मेन एग्जामिनेशन इंटरव्यू का जो वेटेज होता है एट्टी टू ट्वेंटी का होता है, मतलब पूरे नंबर को सौ में कैलकुलेट किया जाता है, मतलब रिड्यूस किया जाता है मेन एग्जामिनेशन और इंटरव्यू को, और फिर अस्सी जो वेटेज होता है जो मेंस के नंबर होते हैं उसका लिया जाता है, बीस परसेंट जो वेटेज होता है वो लिया जाता है इंटरव्यू का। उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट तैयार होती है इनको मिला करके। तो यहाँ पे आपको समझ में आ रहा होगा कि मेन एग्जामिनेशन और इंटरव्यू इंपॉर्टेंट है आपके फाइनल सिलेक्शन के लिए। यहाँ पे लिखा है कैंडिडेट को क्वालिफाई करना होगा दोनों मेन एग्जामिनेशन और इंटरव्यू में, तभी वो सेलेक्ट हो पाएगा। ऐसा नहीं मेन में आपने बहुत अच्छा स्कोर कर दिया, इंटरव्यू में फेल हो गए, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो आप पास हो रहे हैं, तो ऐसा नहीं होगा। आपको दोनों में अलग-अलग पास होना पड़ेगा, तभी आपको फाइनल जो पोस्टिंग है वो मिल पाएगी। यहाँ पे और चीज़ें बताई गई हैं कि इंटरव्यू के लिए जब बुलाया जाएगा तो उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, तो आपको सारे जो वैलिड प्रिस्क्राइब्ड डॉक्यूमेंट हैं आपसे रिलेटेड वो सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने होंगे ओरिजिनल के फॉर्म में और वहाँ पे दिखाना होगा। अगर कोई जैसे आपने कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं लेके गए, आप कह रहे हैं कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तब ऐसे केस में फिर आपको कंसीडर नहीं किया जाए, कैंडिडेचर आपका वैलिड नहीं होगा। या फिर आपने ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से फॉर्म भर दिया, ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट ही नहीं है, तो ऐसे ये सारी चीज़ें होती हैं। आपने डेट ऑफ बर्थ या रिजल्ट जो निकला हुआ है वो आप लेके ही नहीं गए कि रिजल्ट आपका कब आया है, तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ती हैं। लेकिन ये सब तो सबसे आखिरी वाली स्टेप है, इंटरव्यू के लिए जब बुलाया जाएगा तो। तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें लिखी हैं, क्या क्या लेके जाना है, इसे आप बाद में भी गो थ्रू कर सकते हैं। फिर बात करें हम प्रोविजनल अलॉटमेंट की। प्रोविजनल का मतलब क्या होता है कि परमानेंट अलॉटमेंट नहीं होती, पहले आपको दो साल प्रोविजनल रखा जाता है कि देखा जाता है आप सही तरीके से काम कर रहे हैं, फिर आपको परमानेंट किया जाता है। तो इसमें यही बताया जा रहा है कि आपको कैटेगरी के हिसाब से जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी उसी के अनुसार फिर आपको प्रोविजनल अलॉटमेंट दिया जाएगा, अगर आप कट ऑफ ओवरऑल जो है वो पार कर पा रहे हैं तो। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई अब बीच में जो वैकेंसीज़ हैं, कई बार ऐसे बैंक होते हैं अभी नॉट रिपोर्टेड है, बाद में भी नहीं रहे, या फिर वैकेंसीज़ उनकी फिल हो गई, कम हो गई, तो उसके लिए IBPS वगैरह जिम्मेदार नहीं होता है, वो सारी चीज़ें हैं।
लिखा गया है कि a candidate belonging to reserve category selected on the basis of norms of as applicable to general category will be treated at par with the general category candidate. मतलब अगर कोई रिजर्व कैटेगरी का कैंडिडेट है और उसने जो लिखा के उसको सेलेक्ट किया गया है जनरल कैटेगरी के नॉर्म के तौर पे, तो जनरल कैटेगरी वाली ही सारी चीज़ें उसके ऊपर अप्लाई होंगी। ऐसा नहीं है कि जनरल कैटेगरी से अगर जा रहे हैं तो जो रिजर्व कैटेगरी वाली जो कट ऑफ वगैरह वो अप्लाई होगी। ओके, तो ये सारी चीज़ें ऐसा आप देख सकते हैं। इसमें वही सारी बातें बताई गई, एडजस्ट नहीं की करी जाती हैं कैटेगरी। ठीक है, however their original category as registered in the online registration will remain unchanged and they shall be required to produce their caste certificate as applicable to them irrespective of their selection under the unreserved category. Failure to provide मतलब ऐसा कह रहे हैं कि भले ही आपको जनरल कैटेगरी वाले कोटे से अब मान लीजिए सिलेक्शन मिल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं होगा कि आपको सर्टिफिकेट नहीं दिखाना। अगर आपने रिजर्व कैटेगरी का सर्टिफिकेट के लिए डाल रखा है तो सर्टिफिकेट भी दिखाना होगा, और अगर नहीं दिखा पाए ये कहते हुए कि हमारा तो जनरल कैटेगरी से हो गया है, तब ऐसे केस में कैंडिडेचर आपका फिर नहीं मतलब फिर वो फेल हो जाएगा, फिर आप प्रोसेस से बाहर हो जाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करते हैं, इसमें बहुत सारी और भी चीज़ें हैं जो मैंने आपको बताई वो सारी चीज़ें हैं। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन की बात यहाँ पे बताई जा रही है, क्या क्या हो सकता है, कैसे अप्लाई करेंगे वो तो सबको पता है, आपको जाना होगा वेबसाइट पे IBPS के। फिर जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं, इसके बारे में कभी बात कर, करेंगे क्या अलाउड है क्या नहीं है। फिर हम आते हैं नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कितने वैकेंसीज़ हैं। तो अगर आप वैकेंसीज़ को देखेंगे तो टोटल ग्यारह बैंक हैं, ये बात तो सबको दिख रही है। फिर ग्यारह बैंक में अगर आप देखेंगे एक, दो, तीन, चार और पाँच, पांच बैंक हैं जिन्होंने अपनी अभी जो वैकेंसीज हैं वो रिपोर्ट करी ही नहीं है। केवल छः बैंक की वैकेंसीज से ही जो टोटल वैकेंसीज हैं वो चार हज़ार चार सौ पचपन हैं। ध्यान रहे पिछली बार तीन हज़ार के आसपास जो वैकेंसीज थी शुरुआत में आई थी, तो इस बार तो वैकेंसीज की संख्या आप ऐसे समझ के चलिए कि अगर ये पांच बैंक वैकेंसीज को लाती हैं और जैसा अगर एवरेज मैं इनका देखूं कि जो बैंक ने यहाँ पे डाला है तो कम से कम हज़ार से पंद्रह सौ वैकेंसीज और इसमें बढ़ेंगी इन पांच बैंकों के द्वारा। अगर बहुत ही कम वैकेंसीज आई तो कोई बात नहीं, तो आप ये समझ के चलिए साढ़े पाँच से छः हज़ार के बीच वैकेंसी है, उससे भी ज़्यादा हो सकती हैं, मिनिमम इतनी तो रहेंगी रहेंगी। ये लगभग साढ़े चार हज़ार वैकेंसीज केवल छः बैंकों की आ रही है। इसमें भी सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में दो हज़ार वैकेंसीज हैं, क्योंकि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया को जब पीसीए से बाहर किया गया, फिर इसने प्रॉफिट वगैरह भी बढ़िया शो किया, तो इसमें दो हज़ार वैकेंसीज आई हैं, जो कि अच्छी बात है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के लिए। बाकी वैकेंसीज जैसे अपडेट होंगी वो आपको पता चलेगा। बढ़िया वैकेंसीज हैं पिछली बार की तुलना में अगर बात कर रहे हैं तो। बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो इतनी थी इस नोटिफिकेशन में। आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मैंने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई हैं, कुछ चीज़ें अगर रह रही होंगी तो उसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर उसके ऊपर भी मैं वीडियो आपको बना दूंगा। वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और इस तरह के और वीडियोस के लिए और आपको अब यहाँ पे जो क्लासेस मिलेंगी उनके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, सभी लोगों को बाय।